तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं cham cham. तो ये बेसिकली एक बंगाली स्वीट है और इस रेसिपी में हम रसगुल्ले के अंदर केसर वाले खोए की Stuffing करने वाले हैं। दोनों का कॉम्बिनेशन एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले हम छेना बनाने वाले हैं। तो बंगाली स्वीट के अंदर हम जो पनीर बनाते हैं वो हमेशा गाय के दूध से आपको बनाना है। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर जितना गाय का दूध ले लिया है और इसको हम एक नॉनस्टिक कढ़ाई के अंदर ऐड कर लेते हैं। आप दूसरा दूध भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स, पर अगर आप गाय के दूध से बनाएंगे छेना तो इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और अब गैस को हम चालू कर लेते हैं मीडियम से हाई फ्लेम के ऊपर और इसको इस तरह से हिलाते हुए हमें एक उबाल आने तक अच्छे से कुक करना है। तो एक उबाल आ चुका है, अब हम गैस को बंद कर देते हैं। इसे हम थोड़ा सा हिला लेंगे ताकि थोड़ा सा इसका जो टेम्परेचर है वो डाउन हो जाए। तो एक आध मिनट हिलाने के बाद अब इसके अंदर हम छः चम्मच जितना सिरका डालेंगे। अगर आपके पास vinegar नहीं है तो इसकी जगह पे आप छः चम्मच नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हो। दोनों में आपको सेम ही रिजल्ट मिलेगा। तो एक एक चम्मच करके इसके अंदर हम इस तरह से vinegar डालते जाएंगे और इस तरह से मिक्स कर लेंगे। तो इसके अंदर फ्रेंड्स आपको इसी तरह से थोड़ा थोड़ा करके vinegar ऐड करना है। धीरे धीरे आप देखोगे जो हमारा दूध है वो फटना शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दूध पूरी तरह से फट चुका है। आपको येलोइश और ग्रीनिश कलर का एक पानी दिखेगा। इसका मतलब है हमारा दूध बहुत ही अच्छी तरह से फटा है और आप देख सकते हैं काफ़ी सारा छेना हमारा बन के रेडी हुआ है। इसे गैस से नीचे उतार लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सिंक के अंदर एक छेद वाला बर्तन रखा है और इसके ऊपर एक कॉटन का कपड़ा रख दिया है। इसके अंदर हमारा छेना वाला मिक्सचर डाल देते हैं। तो मैं ये प्रोसेस हमेशा सिंक में ही करती हूँ फ्रेंड्स, बहुत ही इजी रहता है। तो पानी हम स्टार्ट कर देते हैं और ये जो पनीर हमने बनाया है इसे हम तीन से चार बार अच्छे से आपको धोना है ताकि इसमें से जितना भी हमने खट्टापन डाला है वो अच्छे से निकल जाए। तो इस तरह से आपको इसको खा के चेक कर लेना है, आपको बिल्कुल भी खट्टापन लगना नहीं चाहिए। अब इसमें से जितना भी एक्स्ट्रा पानी है इस तरह से हम बिल्कुल अच्छे से निचोड़ निचोड़ के निकाल लेंगे। अब जितना पानी अभी निकाल पाए वो निकाल लीजिए। अब यहाँ पे हम जो पनीर है इसको इस तरह से रख देते हैं। ऊपर एक प्लेट रखेंगे और इसके ऊपर कोई भी भारी चीज़ रख देंगे। इसको हम 30 मिनट तक ऐसे ही रहने देंगे, तब तक इसका जो सारा एक्स्ट्रा पानी होगा इसमें से निकल जाएगा। तो 30 मिनट के बाद आप देख सकते हैं पनीर बन चुका है और पानी भी निकल चुका है। ये ऑलमोस्ट पनीर हमारा बन चुका है फ्रेंड्स। इसे हम एक मिक्सर के बाउल में ऐड कर देते हैं और इसकी हम एकदम फाइन पेस्ट बनाएंगे।
तो पेस्ट हमारी बन चुकी है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इसके अंदर हम एक चम्मच जितना मैदा डालेंगे। तो अब हम इसको हाथों की मदद से अच्छे से मसलेंगे। तो इसकी बहुत ही बारीक आपको पेस्ट बनानी है फ्रेंड्स, एकदम स्मूथ आपकी पेस्ट बननी चाहिए। तो जैसे मैं दिखा रही हूँ बिल्कुल वैसे तरह से आपके जो पनीर बना है इसको हम इस तरह से मसलते जाएंगे। तो हमारे जो रसगुल्ले हम बनाएंगे फ्रेंड्स इससे, तो उसका जो टेक्सचर है एकदम बारीक होना चाहिए, बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं होनी चाहिए इसके ऊपर। तो तकरीबन 10 मिनट के बाद इस तरह का आपका एकदम सॉफ्ट डो रेडी हो जाएगा। तो अब हम इस थोड़ा सा डो ले लेते हैं और एक ओवल शेप का रसगुल्ला जैसा बना लेंगे हम। देखिए बिल्कुल इस साइज़ का, और आप इसके ऊपर देख सकते हो बिल्कुल भी आपको क्रैक्स नहीं दिखाई दे रही। इसकी जो सरफेस है बहुत ही स्मूथ है। तो इसी तरह से हम सारे रसगुल्ले रेडी कर लेंगे। तकरीबन सात से आठ रसगुल्ले इस तरह से रेडी हो जाएंगे आपके। तो अब हम शुगर सिरप बनाएंगे। तो कढ़ाई के अंदर हम वन एंड हाफ कप जितनी चीनी डालेंगे। इसके अंदर हम आठ कप जितना पानी डालेंगे। आप ये जो मेजरमेंट है आप किसी भी बर्तन से आप मेजर करके ले सकते हो। अब इसके अंदर हम दो हरी इलायची डालेंगे, एक चम्मच जितना इसके अंदर दूध डालेंगे। दूध फ्रेंड्स हम इसलिए डाल रहे हैं जब हमारी चाशनी बनेगी तो जो शुगर का जितना भी डर्ट होगा वो दूध की वजह से ऊपर आ जाएगा, क्योंकि हमारे जो रसगुल्ले हैं इसी के अंदर हम कुक करने वाले हैं, तो उसके ऊपर बिल्कुल भी डर्ट ना आए इसलिए ये प्रोसेस कर रहे हैं। अभी एक उबाल आने तक इसे हमें मीडियम से हाई फ्लेम के ऊपर कुक करना है। तो आप देख सकते हैं उबाल आ चुका है इसके अंदर, और ऊपर ये जो झाग आपको दिख रही है ये बेसिकली जो शुगर का डर्ट होता है वो है। तो इसे हम बाहर निकाल लेते हैं एक प्लेट के अंदर, ताकि जो हमारे रसगुल्ले बने वो बहुत ही अच्छे बने और इसके ऊपर बिल्कुल भी डर्ट ना आए। जितना आप एक बार में निकाल सके सारा निकाल ले। ये देखिए काफ़ी सारा निकला है। अब इसके अंदर हम एक एक करके रसगुल्ला ऐड करते जाएंगे। तो जब आप रसगुल्ला ऐड कर रहे हो फ्रेंड्स, आपका जो शुगर सिरप है इसमें उबाल आना चाहिए, काफ़ी अच्छे से ये गर्म होना चाहिए। तो अब हम इसको कवर कर लेंगे लीड की मदद से और 15 मिनट तक इसे मीडियम से हाई फ्लेम के ऊपर पकाएंगे। बीच में आपको इसको बिल्कुल भी नहीं खोलना है। तो 15 मिनट हो चुकी है, लीड को खोल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बड़े-बड़े रसगुल्ले बन गए हैं। अभी गैस को अभी हम बंद कर देते हैं। अभी आपको साइज़ में ये बहुत ही बड़े दिख रहे हैं, पर जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा रसगुल्ले की जो साइज़ है वो थोड़ी सी श्रिंक कर जाएगी। तो इसे पूरी तरह से रूम टेम्परेचर पर आने तक पूरी तरह से ऐसे ही छोड़ देना है और ठंडा कर लेना है।
तो तब तक इसका हम Stuffing बना लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई के अंदर एक चम्मच घी लिया है। इसके अंदर हम 1/4 कप जितना दूध डालेंगे। 1/4 कप तकरीबन 4 चम्मच जितना दूध होता है। इसके अंदर हम आधा कप जितना दूध पाउडर डालेंगे। यहाँ पे मैंने नेस्ले कंपनी का मिल्क पाउडर लिया है और इसे 2 से 3 मिनट तक कंटिन्यूसली इस तरह से हिलाते हुए हम कुक कर लेंगे। तो ये बेसिकली हम खोया बना रहे हैं फ्रेंड्स। इसी तरह से आप होममेड खोया भी बना सकते हैं। अब इसके अंदर हम केसर वाला दूध डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने 1/4 कप एकदम गर्म दूध के अंदर आधा चम्मच जितना केसर डाला था। 20 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दिया था, तो मतलब केसर का दूध रेडी हो जाएगा। आधा चम्मच पाउडर चीनी डालेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसे भी हम 2 से 3 मिनट तक अच्छे से ठीक होने तक पकाएंगे। कंटिन्यूसली इसे मिक्स करते जाएंगे। तो जैसे जैसे ये पकता जाएगा बिल्कुल इस तरह का थिक एक मिक्सचर आपको मिल जाएगा। ये हमारा केसर वाला Stuffing रेडी है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। कलर देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा पीला कलर आया है इसका। तो यहाँ पे हमारे रसगुल्ले बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं, रूम टेम्परेचर पे है अभी। तो इनको हम थोड़े से हाथों की मदद से स्क्वीज़ करेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं दबाना है फ्रेंड्स, सारा शुगर सिरप हमें नहीं निकाल देना है, बस हल्के से आपको इसको स्क्वीज़ करना है। अब हम एक नाइफ़ की मदद से इसके ऊपर कट लगाएंगे। तो कट लगाते वक्त आपको ध्यान रखना है कि जो कट है वो बिल्कुल नीचे तक नहीं लगाना, इसको हमें दो हिस्सों में नहीं बांटना, बस हमारी Stuffing भर पाए इतना हमें कट लगाना है। देखिए इस तरह से। और सारे मैंने, अ, जो रसगुल्ले थे उसको काट के रेडी कर लिया है। अब हम इसके बीच में Stuffing भरेंगे। तो एक रसगुल्ला मैं उठा लेती हूँ इस तरह से, थोड़ा सा इसको बीच से खोल लेके और जितना भी आप Stuffing इसके बीच में भर पाए अच्छे से इसको स्टफ़ कर ले। थोड़ा सा प्रेस करते जाए ताकि जो Stuffing है वो अंदर जा पाए। और थोड़ा सा जेंटली वर्क करना है फ्रेंड्स आपको, नहीं तो जो हमारा रसगुल्ला है वो टूट जाएगा। अच्छी तरह से हमने स्टफ़ किया है। तो इसी तरह से हमारे सारे रसगुल्ले स्टफ़ कर लेते हैं। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा क्रश किया हुआ नारियल लिया है। इसके अंदर हमारे जो cham cham है इसको हम रोल करेंगे। एक cham cham को हम उठा लेंगे और इसका जितना भी हमें, अ, वाइट वाला पोर्शन दिख रहा है इसको हम नारियल के क्रश के अंदर इस तरह से कवर करेंगे। पीला वाला जो पोर्शन है फ्रेंड्स इसको हमें कवर नहीं करना है। जितना भी आपको वाइट वाला पोर्शन दिख रहा है इसे इस तरह से कवर कर ले। और देखिए इस तरह से मैंने सारे cham cham रेडी कर लिए हैं। अब इसके ऊपर थोड़ा सा डेकोरेशन करेंगे। तो यहाँ पे इसके ऊपर मैं कटा हुआ पिस्ता रख रही हूँ, आप कोई भी और ड्राई फ्रूट इसके ऊपर रख सकते हो।
यहाँ पे मैंने आधा चम्मच जितना स्ट्रॉबेरी जैम ले लिया है। इसके जगह पे आप टूटी फ्रूटी या चेरी भी इसके ऊपर रख सकते हैं। आपके पास जो भी अवेलेबल हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे एक कलर कॉम्बिनेशन और टेस्ट में ये अच्छा लगता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे cham cham सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। जनरली इसे फ्रेश ही खाया जाता है। अगर आपको इसको स्टोर करना है तो आप इसको सात दिनों तक फ्रीज़ के अंदर एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर पाओगे। और जो छेना और यहाँ पे हमने खोया की कॉम्बिनेशन स्वीट बनाई है, ये बहुत ही अच्छी लगती है फ्रेंड्स। मेरे घर पे सारे लोगों को ये स्वीट बहुत ही पसंद आई। आप भी इसे घर पे ज़रूर से बनाएं और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें कि आपको ये स्वीट कैसी लगी।